हेलो गाइस, मैं सब SAWAN RATHOR फ्रॉम कोटा। हमने पिछली वाली वीडियो में 11 एक्सरसाइज को कंप्लीट कर लिया है। आज हम 12 एक्सरसाइज को स्टार्ट करते हैं, एक्सपोनेंट एंड पावर। देखना घातांक एवं घात, हम डायरेक्ट एक्सरसाइज से इसको समझते हुए चलेंगे। मैं आपको इसमें कुछ बता देता हूँ जो हमारे काम में आने वाले। यदि कभी भी किसी की भी पावर यदि माइनस में होगी, जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल बात करता हूँ, एक्स की पावर माइनस में होगी तो हम इसको लिखेंगे, नीचे लेके जाएंगे तो प्लस में हो जाएगी। ठीक है, यदि कभी भी घात जैसे कि दो, दो हमें चर दिए हुए हैं या घातांक दिए हुए हैं, कुछ भी एक्स एक्स जो समान है तो घातें जुड़ जाएगी। ठीक है, एक्स की पावर दो हो जाएगी। यदि घातें असमान है, असमान है, अब एक तो प्लस है ऊपर रहेगी और एक माइनस से नीचे रहेगी, तो इसका मान कितना हो जाएगा हमारा, वन हो जाएगा। यदि किसी की भी पावर का मान यदि ज़ीरो है तो उसका मान वन होता है। क्या होता है, वन होता है। तो हम इन, इनका यूज़ करते हुए इन क्वेश्चनों को कंप्लीट करेंगे। तो देखना स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन में भी समझते हुए जाएंगे। तीन की पावर माइनस दो, तीन की घात कितनी माइनस दो है, तो इसको सोल्व करना है, सरल करना है, बस आपको बताना है। तो एक, तीन की पावर माइनस दो ना, तो नीचे लेके जाएंगे तो तीन की पावर प्लस क्या दो, ये आंसर आपको इस रूप में लिखना है। ठीक है, इसको सरल करना है बस। अब देखना माइनस चार की पावर माइनस दो, तो एक बटे माइनस चार नीचे जाएगा माइनस का दो। ठीक है, यदि हम इनको सोल्व भी कर सकते हैं, यदि आप इसको सोल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा एक बटे नौ। यदि इसको सोल्व करेंगे, कभी भी माइनस का स्क्वायर की बात हो जाए ना तो प्लस होता है, एक बटे सोलह, ये आंसर। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं भाई, देखना एक बटे दो की पावर माइनस पाँच, मतलब एक की पावर भी माइनस पाँच है और किसकी, दो की पावर भी माइनस पाँच है, तो इसको क्या कर देंगे हम, उल्टा कर देंगे। उल्टा करने का मतलब जैसे कहें एक की पावर माइनस पाँच बटे दो की पावर माइनस पाँच, दोनों की पावर हुई ना, तो ये तो ऊपर चली जाएगी तो प्लस की हो जाएगी और ये नीचे आ जाएगी तो प्लस की हो जाएगी। और एक की पावर कुछ भी हो उसका मान कितना होता है वन, दो की पावर पाँच यानी दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, चार आठ सोलह बत्तीस, कितना होगा बत्तीस आंसर। ठीक है, हम क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड भी मैंने यहाँ लिखा, सरल कीजिए और उत्तर को धनात्मक घातांक के रूप में लिखना है हमें। ठीक है, तो देखना सरल कर लेते हैं, पहले जैसे किया था, माइनस चार की पावर पाँच, भाग का मतलब क्या होता है बटे माइनस चार की पावर आठ। अब देखना कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो सबसे पहले आपको लिखना है माइनस, इसको नीचे लेके जा रहा हूं मैं, प्लस की है ना, नीचे लेके जाएंगे तो कितनी हो जाएगी माइनस की, तो माइनस चार की पावर आठ, और माइनस चार की पावर माइनस के पाँच। जब आधार समान होते हैं ना तो घातें क्या हो जाती हैं, हमारी जुड़ जाती है। आधार समान दिख रहे हैं, माइनस चार माइनस चार बटे माइनस चार आठ, और इसकी पावर कितनी, माइनस के पाँच, तो माइनस के पाँच क्या हो जाएगा, एक बटे माइनस चार की पावर तीन। तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, एक बटे माइनस चार की पावर तीन। नेक्स्ट लेते हैं, एक एक की पावर दो में ब्रैकेट खोलेंगे तो दो की पावर तीन, तो दो की पावर तीन इंटू दो कितना हो जाएगा, एक की पावर एक, दो की पावर छः। यदि इसको सोल्व करें, दो की पावर पाँच तक का हमने यहाँ सोल्व किया हुआ है बत्तीस, तो पाँच हो जाएगी तो कितना हो जाएगा चौंसठ, एक बटे चौंसठ भी लिख सकते हैं इसको, ठीक है। इसकी बात करते हैं, प्लस में सोल्व करना है ना मैं, तो माइनस के तीन की पावर चार मल्टीप्लाई बाय पाँच की पावर चार बटे तीन की पावर चार। देखना यहाँ माइनस है, यदि माइनस की समघात होती है तो सेम आने वाला है हमारा, तो ये तो हमारा क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है। बचेगा कितना, ये बच्चे ध्यान रखना कि माइनस का यदि पावर लगाओगे फोर, भाई इसकी भी पावर होगी, तीन की भी पावर होगी, माइनस की समघात होती है ना तो वो क्या हो जाता है, हट जाता है, जिससे माइनस इंटू माइनस प्लस होता है और माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो यहाँ पर कितना बचने वाला है हमारा, पाँच की पावर चार, मैंने पाँच की घात चार। इसकी बात करते हैं, तीन की पावर माइनस के सात बटे तीन की पावर माइनस के दस गुणा तीन की पावर माइनस के पाँच। देखना हमें यहाँ पर डायरेक्टली दिखाई दे रहा है, यदि मैं कहूँ इसकी तीन की पावर से ये पाँच बार, फिर इसकी ये तीन की पावर पाँच माइनस में ना, ये भी माइनस में समान घाते हैं, कैंसिल हो जाएगी तीन की पावर माइनस के दो। अब तीन की पावर माइनस के दो को कैसे लिख सकते हैं, एक बटे तीन की पावर दो आंसर, यानी एक बटे नौ भी के साथ कहा जा सकता है इसको, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फाइव की। दो की पावर माइनस तीन मल्टीप्लाई बाय माइनस सात की पावर माइनस तीन, दोनों माइनस में ना नीचे लेके चल जाओ। अब एक और तरीका बताता हूं इसका, प्लस में हो जाएगी घातें। ये ऐसा यदि कभी क्वेश्चन आ जाता है, कभी भी घात समान हो, चर अलग अलग हो तो मल्टीप्लाई हो जाते हैं डायरेक्ट। दो को सात से करेंगे चौदह की पावर तीन, आंसर कितना, एक बटे माइनस चौदह की पावर तीन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर थ्री, इसको रफ कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं अब हम।
क्वेश्चन नंबर थ्री देखना, इसमें पूछा गया है मान ज्ञात कीजिए। हम सभी क्वेश्चनों को लिख देते हैं, मान ज्ञात कीजिए। तो फर्स्ट जो दिया हुआ है थ्री जीरो प्लस टू की power two, two minus one, two की पावर माइनस वन, फोर की power minus one multiply divided by है टू की power minus two. Next question number three, one by two की पावर माइनस के टू प्लस वन बाई थ्री की पावर माइनस के टू प्लस वन बाई फोर की power minus two. Next question number four दिया हुआ है इसका, थ्री की पावर माइनस वन प्लस के फोर माइनस प्लस के फाइव पावर माइनस वन की power zero minus two by three की पावर माइनस टू की पावर टू। देखना इन क्वेश्चनों को काफ़ी इजीली सॉल्व कर दिए जाते हैं। मान ज्ञात करना है, मान ज्ञात कीजिए। तो देखना तीन की पावर जीरो, मैंने आपको बताया था किसी भी चर या वेरिएबल्स की पावर यानी कांस्टेंट की पावर, कॉन्सोनेंट की पावर यदि जीरो होती है तो उसका मान कितना होता है वन। तो क्या लिख देते हैं एक प्लस के चार की पावर माइनस एक है ना, तो नीचे चल जाएगा चार की पावर एक प्लस का हो जाएगा, इंटू दो का स्क्वायर कितना होता है चार। अब यहाँ एलसीएम ले लेते हैं, चार आएगा, चार इससे गुणा होगा, इसका एलसीएम तो नीचे आएगा, ये इधर ये इधर, चार प्लस एक गुणा चार, चार से चार कैंसिल, कितना आ जाएगा पाँच आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, दो की पावर माइनस दो यानी एक बटा दो इंटू चार की पावर माइनस एक, अभी जस्ट सोल्व किया है, एक बटे चार, भाग चिन्ह, भाग चिन्ह का मतलब क्या है डिवाइड, डिवाइडेड बाय दो की पावर माइनस दो। ठीक है, इसको और आगे बढ़ाते हैं, कितना हो जाएगा एक बटे आठ। अब देखना ये दो की पावर किसका है माइनस का, ऊपर जाएगा दो की पावर दो प्लस का, तो एक बटे आठ मल्टीप्लाई बाय दो की पावर चार, चार से कितनी बार कट जाएगा दो बार, यानी आंसर कितना आएगा एक बटे दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक बटे दो की पावर माइनस दो, एक बटे तीन की पावर माइनस दो, एक बटे चार की पावर माइनस दो, तो क्या कर देंगे इसका उल्टा हो जाएगा, दो की पावर प्लस के दो प्लस तीन की पावर प्लस के दो और प्लस चार की पावर प्लस के दो, चार प्लस के नौ प्लस के सोलह, चार और नौ तेरह, तेरह, तेरह और सोलह उनतीस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तीन की पावर माइनस एक, चार की पावर माइनस एक, पाँच की पावर माइनस एक। मैंने आपको एक चीज़ बताया था, यदि कभी भी किसी की भी पावर जीरो होती है तो उसका मान एक होता है। किसी का भी सोल्व करोगे फिर पावर किसकी क्या हो जाएगी जीरो, तो इसका तो डायरेक्ट मैं लिख सकता हूँ ना एक। ठीक है, स्पेशल क्वेश्चन डायरेक्ट आपको किसी की भी पावर दिख जाती है जीरो तो हम डायरेक्टली उस क्वेश्चन को क्या लिखेंगे जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, माइनस टू की पावर थ्री का माइनस टू होल टू। देखना इसको अच्छे से समझना, इसकी पावर माइनस टू है तो इसको पहले क्रॉस कर देते हैं, उल्टा कर देंगे तो क्या हो जाएगा तीन बटे दो, अब किसमें हो जाएगी स्क्वायर में। अब ऐसा हो गया, अब ये घातें क्या हो जाएगी मल्टीप्लाई थ्री बाई टू, दो इंटू दो माइनस का भी पावर चार होगी और तीन बटे दो की पावर भी क्या हो जाएगी चार। तीन की पावर चार है तो तीन इंटू तीन इंटू तीन इंटू तीन बटे दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी बटे चार आठ सोलह आंसर, वो भी प्लस के, क्योंकि माइनस की पावर फोर है ना सम संख्या में, तो इसका तो क्या हो जाएगा प्लस। ठीक है, काफी इजीली समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, question number four. Question number four भी हमारा काफी इजी है, इसी पैटर्न पे बस हमें साइन का ध्यान रखना है, इसमें चिन्ह का विशेष करके ध्यान रखना है सभी को। क्वेश्चन नंबर फोर दिया हुआ है, मान ज्ञात कीजिए। इसमें भी दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, आठ की पावर माइनस एक मल्टीप्लाई बाय तीन की पावर पाँच की पावर तीन और दो की पावर माइनस के चार। देखना सबसे पहले पावर को प्लस करते हैं हम, तो आठ की पावर कितना हो जाएगा एक बटे आठ मल्टीप्लाई बाय पाँच की पावर तीन का मतलब पाँच की पावर तीन मल्टीप्लाई बाय, देखना दो की पावर कितना है माइनस के चार ऊपर चल जाएगा, दो की पावर चार ऊपर चल गया। अब कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस, पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच लिख दो आप तो, मल्टीप्लाई बाय दो का क्यूब, दो की पावर फोर है ना तो दो की पावर फोर आठ, दो से चार बार, दो से दो बार, दो से एक गया, कितना आएगा एक सौ पच्चीस को दो से मल्टीप्लाई करोगे दो सौ पचास। ठीक है, इसका पाँच का क्यूब कितना होता है एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस को जैसे दो से मल्टीप्लाई करोगे पच्चीस, एक सौ पच्चीस और दो से मल्टीप्लाई करोगे दो सौ पचास। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, इसका दिया हुआ है पाँच की पावर माइनस के वन मल्टीप्लाई बाय दो की पावर माइनस के वन मल्टीप्लाई बाय सिक्स की पावर माइनस वन, यही दिया हुआ है, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना, मल्टीप्लाई है ना सभी का, तो मल्टीप्लाई में क्या करेंगे एक बटे पाँच मल्टीप्लाई बाय एक बटे दो मल्टीप्लाई बाय एक बटे छः, कितना हो जाएगा दस साठ, एक बटे साठ आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एम का मान ज्ञात कीजिए, यहीं देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव भी। क्वेश्चन नंबर फाइव, एम का मान ज्ञात कीजिए, जिसमें दिया हुआ है एम भाग चिन्ह पाँच की पावर तीन प्लस का तीन ही है, नहीं माइनस का तीन है, बराबर पाँच की पावर पाँच प्लस के, ठीक है। अब ये ध्यान रखना ये किसमें डिवाइड में है, तो इसको हम सबसे पहले सरल रूप में लिख लेते हैं, माइनस का तीन बराबर पाँच की पावर पाँच। अब देखना ये मैं किसमें ले जा रहा हूँ, डिवाइड में ना मल्टीप्लाई में ले जा रहा हूँ। पाँच आधार समान है, घाते को ऐड कर देते हैं, पाँच प्लस माइनस माइनस पाँच की पावर दो। अब देखना आधार समान है तो घातों के मान भी कैसे होंगे, जब ये बराबर है तो समान, तो एम का मान कितना हो जाएगा दो। आंसर। काफी इजी क्वेश्चन था। सबसे पहले हमने उसको क्या कर दिया, सरल करते गए, भाग में था भाग में लिख दिया, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद में आधार समान है घातों को जोड़ दिया, लेकिन यहाँ माइनस की घात थी तो प्लस माइनस माइनस हो गया, तो पाँच में से तीन गए तो कितने बच गए दो। जब ये दोनों बराबर है तो आधार बराबर है तो घातें भी क्या हो जाएगी बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें दिया हुआ है मान ज्ञात कीजिए। इसका फर्स्ट जो देख लेते हैं यहाँ वाले पर, एक बटे तीन की पावर माइनस का वन माइनस एक बटे चार की पावर माइनस वन ब्रैकेट में माइनस। तो सबसे पहले देखना इस वाले क्वेश्चन को हम यहाँ सोल्व कर लेते हैं, ब्रैकेट नहीं पहले अंदर वाला सोल्व कर रहा हूँ, देखना माइनस वन है ना क्रॉस हो जाएगा, तीन की पावर एक प्लस का माइनस चार की पावर एक प्लस की की पावर माइनस वन है। अब ये पूरा किसमें चल जाएगा डिवाइड में, तो पहले तो अंदर सोल्व कर लेते हैं, माइनस वन माइनस वन बचने वाला है, माइनस वन, तो वन अपॉन माइनस का वन, यानी आंसर कितना आएगा माइनस का वन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसी का सेकंड पार्ट, इसको रफ कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर का सिक्स का सेकंड पार्ट देखेंगे। इसका सिक्स पार्ट, सिक्स का सेकंड पार्ट जो हमें दिया हुआ है, पाँच बटे आठ की power minus one multiply by seven है, सेवन सॉरी सेवन, पाँच बटे आठ बटे पाँच की पावर माइनस चार। देखना माइनस में है ना तो उल्टा हो जाएगा, आठ बटे पाँच की पावर कितना हो जाएगा सात मल्टीप्लाई बाय पाँच बटे आठ की पावर चार। अब ध्यान से देखना हम इसको खोल कर रहे हैं, मल्टीप्लाई बाय पाँच की पावर चार बटे पाँच की पावर सात मल्टीप्लाई बाय आठ की पावर चार। देखना आठ की पावर चार से सात कटेगा तो तीन बच जाएगी, इधर देखना पाँच से दो बच जाएगी, आठ का क्यूब बटे पाँच का स्क्वायर। आठ का क्यूब कितना होता है? पाँच सौ बारह। और पाँच की पावर दो है, सॉरी पाँच की पावर भी तीन बचेगी ना, एक सौ पच्चीस। भाई देखना चार थी सात थी, तो चार में से सात जाएंगे तो कितना बचेगा? तीन। और जब पाँच की क्यूब निकालते हैं तो एक सौ पच्चीस और आठ का क्यूब पाँच सौ बारह, हमारा ये आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन का फर्स्ट भी देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या पूछा गया है? सरल कीजिए। इसमें दिया हुआ है पाँच पच्चीस मल्टीप्लाई बाय टी की पावर माइनस के four multiply by divide by five की पावर माइनस थ्री, यानी पाँच की पाँच की घात माइनस तीन दस गुणा टी की पावर माइनस के आठ। यहाँ पर दिया हुआ t is not equal to zero, t zero के बराबर नहीं है, तो हमें टी देख लेते हैं, इसमें सोल्व करते हैं। पच्चीस, सबसे पहले घातों को प्लस में कर लो, तो इसको ऊपर लेके चले जाते हैं तो पाँच की पावर तीन प्लस का हो जाएगा। ये किसका है? माइनस का, तो इसको तो नीचे लेके आते हैं, इसको प्लस ऊपर लेके जाते हैं, तो टी की पावर आठ तो प्लस के हो जाएगा और टी की पावर माइनस के जो प्लस के चार हो जाएगी इधर, और क्या बचा हुआ है? दस। टी की पावर चार से आठ कटेगी तो चार बच जाएगी इधर, और कुछ कट रहा है क्या? पाँच से पाँच बार, पाँच से दो बार, और कुछ कट रहा है क्या? नहीं कट रहा। तो आंसर कितना आएगा? एक सौ पच्चीस को पाँच से मल्टीप्लाई करना है, एक सौ पच्चीस को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा? छः सौ पच्चीस बटे दो टी की पावर चार, आंसर छः सौ पच्चीस बटे दो टी की पावर चार। इसका सेकंड क्वेश्चन भी पूछा गया तो सेकंड क्वेश्चन भी निकाल लेते हैं, इसको रफ कर देते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। देखना यहाँ हो जाएगा हमारा, इसका सेकंड पार्ट देखना, पूछा गया है तीन की पावर माइनस के पाँच मल्टीप्लाई बाय दस की पावर माइनस के पाँच मल्टीप्लाई बाय एक सौ पच्चीस बटे पाँच की पावर माइनस के सात मल्टीप्लाई बाय सात पाँच छः की पावर माइनस के पाँच। देखना इसमें सबसे पहले घातों को प्लस कर लेते हैं तो नीचे लेके चले जाते हैं और इनको ऊपर लेके चले जाते हैं। पाँच की पावर सात मल्टीप्लाई बाय छः की पावर प्लस के पाँच ऊपर लेके जा रहा हूँ, एक सौ पच्चीस ऊपर है, बाकी को नीचे लिख दो। तीन की पावर प्लस के पाँच, दस की पावर, दस के पावर प्लस के पाँच, प्लस के पाँच। देखना यहाँ क्या क्या दिया हुआ है, तीन की पावर छः, मैं इनको चेंज कर रहा हूँ, पाँच को देखना पाँच ही लिख लेने दे रहा हूँ, मल्टीप्लाई बाय छः को क्या लिख सकते हो आप, दो इंटू तीन लिख सकते हो ना, मल्टीप्लाई बाय एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस को क्या लिख सकते हैं हम, पाँच का क्यूब है ना, तो इसको पाँच के क्यूब में चेंज कर रहा हूँ, बट तीन की मल्टीप्लाई दस को क्या लिख सकते हैं, दस इंटू दो, सॉरी पाँच इंटू दो, क्या लिख सकते हैं, पाँच इंटू दो की पावर पाँच। अब इसको देखना, सात की पावर पाँच की पावर सात, फिर दो की पावर पाँच इंटू तीन की पावर पाँच, सबको अलग अलग लिख रहा हूँ घातों के रूप में। मल्टीप्लाई पाँच की पावर तीन बटे तीन की पावर पाँच मल्टीप्लाई बाय पाँच की पावर पाँच मल्टीप्लाई बाय दो की पावर पाँच। दो की पावर पाँच से दो की पावर पाँच कैंसिल, तीन की पावर पाँच से तीन की पावर पाँच कैंसिल, पाँच की पावर कितनी है पाँच, और इधर देखो पाँच की पावर सात है दो कैंसिल, पाँच की पावर कितनी है दो इधर है तीन इधर है, कितनी हो जाएगी पाँच की पावर पाँच आंसर। ठीक है, इस प्रकार से हमने 12.1 एक्सरसाइज को कंप्लीट कर लिया है। जो नेक्स्ट वीडियो आएगी हमारी उसमें हम 12.2 को देखते हैं। ओके।